Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज ये हेल्दी रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है, तो चलिए देर नहीं करते और वीडियो शुरू करते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने आधा कप bache hue chawal लिए हैं और वन थर्ड कप बेसन लिया है। तो जो चावल बच जाते हैं तो आप उनको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, उनको आप फेंकें ना, उनको इस तरीके से आप यूज़ करें। तो दोनों को हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब हम इसमें दही डालेंगे। तो वन थर्ड कप मैंने दही भी डाल दिया है और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो पानी भी मैंने ऐड कर दिया है। अब मिक्सी का जार बंद करेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे तो इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। अब हमने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें आधा कप हमने सूजी डाल दी है। तो ये मैंने सूजी ली है आधा कप और इसमें हम पानी डाल देंगे। तो आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने पानी डाला है, या आधा कप पूरा ही डाल दें आप इसमें। और इसको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे कि जो हमारी सूजी होगी ना वो अच्छे से फूल जाएगी। तो इस तरीके से आप ढक के रख दें। आप कम से कम मतलब 10 मिनट तो आप इसको ढक कर ही रख दें। तो 10 मिनट बाद हम इसको चेक कर लेंगे। तो आप देख ही सकते हैं हमारी सूजी कितने अच्छे से फूल गई है। इसके बाद हम थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि हमारी जो सूजी है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए, मैश हो जाए। अब हम इसमें हमने जो ग्राइंड किया हुआ बैटर था ना वो हम इसमें डाल देंगे। जो हमने चावल का और बेसन का बैटर ग्राइंड किया था ना वो हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा बैटर ज़्यादा लिक्विड ही भी नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा पानी ना डालें नहीं तो हमारा बैटर लिक्विड ही हो जाएगा और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद हमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स डालना है तो वो हम इसमें ऐड करेंगे। तो हमारी डो की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, जैसे हम ढोकला बनाते हैं ना तो उसके डो की कंसिस्टेंसी होती है, बिल्कुल वैसे ही आप इसको रखें। और इसके बाद हमने एक बेकिंग जो ट्रे होती है ना वो ले लिया है और इसमें हम फॉइल पेपर लगा दिया नीचे। फॉइल पेपर से हमारी रेसिपी नीचे चिपकेगी भी नहीं और एकदम परफेक्ट निकलेगी। तो अब हम बैटर में हमें बेकिंग सोडा डालना है या बेकिंग पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल दें इसमें और इसके बाद हम बेकिंग पाउडर डालेंगे। तो हमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स डालने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही हमें डालना है। इसके बाद जब हमारी रेसिपी बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगी तो हमें इसमें तड़का लगाएंगे। तो नमक को मिक्स कर लिया है, अब हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे या आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं, दोनों में से जो भी आपके पास है अवेलेबल तो वो आप डाल सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इस बैटर को जो बेकिंग ट्रे है ना उसमें हम डाल देंगे।
तो हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसको बेकिंग ट्रे में डालेंगे। तो बेकिंग ट्रे में डालने के बाद हमें इसको स्टीम करना है। तो इसलिए मैंने पहले ही कढ़ाई में पानी डाल दिया था और उसको गर्म होने दिया है। तो आप पहले ही पानी कढ़ाई में रख दें, जिससे कि आपको जब ये ट्रे रखें तो आपका पानी बिल्कुल गर्म हो। और इसके ऊपर हमने स्टैंड भी रख दिया है कढ़ाई में। और अगर आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें भी स्टीम कर सकते हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो इस तरीके से कढ़ाई में भी आप कर सकते हैं। ऊपर से हम लिड बंद कर देंगे। और इसको मीडियम फ्लेम पर आप इसको पाँच से दस मिनट के बीच में आप चेक कर लें। अगर आपका हो गया है ऐसे परफेक्ट तो इसका मतलब पक गया है। अगर आपके टूथपिक या आप किसी चाकू की हेल्प से इसको चेक कर लें। अगर नहीं हुआ तो थोड़ी देर आप दोबारा से थोड़ी देर और ढक कर रख दें। तो देखिए हमारी रेसिपी अब बिल्कुल परफेक्ट बन गई है। तो ये हमारे चावल के ढोकले हैं। जब भी आपके चावल बच जाते हैं तो आप इस तरीके से ढोकले बना सकते हैं। और इसको हम निकाल लेंगे। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप इसको निकालें। तो निकालने के बाद ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से निकलेगा। तो आप देख ही सकते हैं कितना अच्छे से निकल गया। और जो बटर पेपर उसको भी हम निकाल लेंगे। बटर पेपर लगाने से जैसे मैंने पहले ही बताया कि इतनी फिनिशिंग से आराम से निकल जाता है। अब हम इसको कट कर लेंगे। तो कट आप अपने हिसाब से कर लें, आपको जो भी शेप पसंद है आप उसमें कट कर लें। तो मैंने इसको बड़े बड़े पीसेस में कट किया है। आप चाहें तो छोटे पीस में भी आप इसको कट कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो देखिए हमारी रेसिपी कितनी अच्छी दिख रही है, बिल्कुल परफेक्ट दिख रही है। अगर आपको तड़का नहीं लगाना तो आप ऐसे भी इसको खा सकते हैं, किसी भी चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। पर मैं इसमें तड़का लगा के आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से हम तड़का लगाना। तो एक पैन लिया है, पैन में हमने ऑयल गर्म कर लिया है। इसमें हमें थोड़ा सा सरसों डालना है या राई भी आप डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा के बाद हम इसमें कड़ी पत्ते डालेंगे। कड़ी पत्ते को मैंने पतला पतला चॉप कर लिया है तो ये भी डाल दिया है। अब ये थोड़ा सा भुन जाएगा ना हमारे कड़ी पत्ते, तो इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो बस हमें थोड़ा ही भूनना है, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले में सबसे पहले हमें थोड़ा सा हम इसमें धनिया पाउडर लेंगे और लाल मिर्च पाउडर, और इसको हमें मिक्स ही करना है, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो हमारे मसाले ना जल जाएंगे। तो आप चाहें तो इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। बस मिक्स करें और जो हमारे ढोकले हैं ना चावल के, उसको इस तरीके से फैला के रख दें, जिससे कि इसमें सब आ, सब ढोकलों में अच्छे से मसाला लग जाए। और इसको पलटा के भी लगा लें, दोनों साइड से अच्छे से मसाला लगा लें।
और मसाला लगाने के बाद आप इनको थोड़ी देर भुनने दें, मतलब पकने दें। हल्के से ये क्रंची हो जाएंगे, हल्का सा गोल्डन कलर आने लगेगा, तब तक हमें इसको पकाना है। तो ध्यान रहे कि इनको हमें स्लो फ्लेम पर पकाना है, नहीं तो जो हमारा मसाला है ना वो जल जाएगा। तो इसलिए आप इसको स्लो फ्लेम पर पकाएं। दो से तीन मिनट तक आप इसको ऐसे पलटते रहें। उसके बाद इसमें मसाला भी अच्छे से लग जाएगा और थोड़े से ये क्रंची भी होने लगेंगे। तो अब हम इनको सर्व करेंगे। तो आप देख ही सकते हैं हमारी जो चावल के ढोकले हैं वो कितने अच्छे दिख रहे हैं, मसालेदार दिख रहे हैं। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं और इनको आप किसी भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। अगर आप ऐसे भी खाना चाहें, ऐसे भी ये टेस्टी लगते हैं, क्योंकि इसमें बहुत मसालेदार जैसे बनाया हुआ है तो इसलिए ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो जब भी कभी आपके चावल बच जाएं तो आप इस रेसिपी को बना सकते हो और आपको चावल फेंकने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यूज़ भी हो जाएंगे आपके चावल। तो देखिए कितने सॉफ्ट दिख रहे हैं और एकदम परफेक्ट बने हुए हैं। अभी मैं इसको तोड़ के भी आपको दिखाऊंगी।
फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ऐसी और वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। वहाँ मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ डाली हैं यूनिक और बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स डाले हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और वहीं दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, तो उसको भी आप प्रेस कर दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.